अस्सलाम वालेकुम मैं Tajamul sir. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 3.3 का जो क्वेश्चन थ्री है, उसका पहला पार्ट करेंगे। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है, वो हमसे कह रहा है कि आपको कंडीशंस दी गई हैं, उनसे आपको पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशंस बनानी है। पहला पार्ट जो है, वो कह रहा है कि हमारे पास जो डिफरेंस है, यानी सब्ट्रैक्शन दो नंबर्स का, वो है ट्वेंटी सिक्स। हमारे पास दो नंबर्स हैं, सपोज़ एक्स और वाई, उनकी जो डिफरेंस है वो है ट्वेंटी सिक्स और उनमें से एक नंबर दूसरे नंबर से तीन गुना, थ्री टाइम्स, ठीक है, टाइम्स मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन, थ्री टाइम्स बड़ा है दूसरे नंबर से। अब देखते कैसे करते इस क्वेश्चन को। लेट द नंबर्स बी, मैंने नंबर्स क्या लिए, एक्स और वाई, फ्रॉम गिवन कंडीशन। जो कंडीशन कहती है मुझे, जो वहाँ से दी गई है वो क्या कहती है, जो डिफरेंस है दो नंबर्स के दरमियान वो कितना है, 26। इसको कीजिए इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है, x minus y is equal to twenty six. Also one number is three times the other, इसका मतलब क्या है, एक नंबर दूसरे नंबर से तीन गुना ज़्यादा है। सपोज एक्स वाई से थ्री टाइम्स बड़ा है, x is equal to three times y, इसको रखिए इक्वेशन सेकंड। इक्वेशन सेकंड में ही आपको x का वैल्यू मिला, इसको पुट कीजिए इक्वेशन फर्स्ट में, ठीक है, substitute above value of x is equal to three y in equation first, x minus y is equal to twenty six, ठीक है। सो x के बदले आप लिखोगे थ्री वाई माइनस अपनी जगह y is equal to twenty six, तीन वाई में से एक वाई कम कीजिए, वो आएगा two y is equal to twenty six. खाली y का जो वैल्यू आपका आएगा वो आएगा ट्वेंटी सिक्स अपनी जगह, ये टू इसके डिवाइड में आएगा, two ones are two thirteens are, y का वैल्यू आपका आया थर्टीन। अब यही y का वैल्यू जो आपने निकाला है इसको सबस्टिट्यूट करना है इक्वेशन सेकंड में, that is x is equal to three y, वहाँ से आपका x का वैल्यू मिलेगा। इन इक्वेशन सेकंड में आपको y का वैल्यू सबस्टिट्यूट करना है, x is equal to three y, x is equal to three into thirteen, क्योंकि y का वैल्यू हमने ऑलरेडी निकाला है वो है thirteen. x is equal to, जब आप थर्टीन को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे वो आपका आएगा थर्टी नाइन। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड।